इलेवेंथ के जितने भी स्टूडेंट हैं जो 24 में मैट्रिक पास किए हैं और online अप्लाई करने के बाद वो सारे बच्चे इंतजार में है कि merit list kab ayega, merit list kab ayega. तो मैं बता दूं merit list नहीं आएगा या आएगा क्या है वो सारी बात मैं आपको बताता हूं। और अब आपका नामांकन भी यूं ही नहीं हो जाएगा, जो आप समझ रहे हो ऐसे नामांकन नहीं होगा। इसलिए जानकारी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहो, सारी बातों को मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जितने भी विद्यार्थी हैं वो जिनका online करना छूट गया था तो फिर से डेट आया है, 20 तारीख तक डेट है। नए विद्यार्थी या फिर इंटर सीबीएसई बोर्ड के या फिर आईसीएसई या अदर बोर्ड के विद्यार्थी हैं, online शुरू हो चुका है, वो अपना online फिर से करवा लेंगे। एक चीज हो गई। दूसरी बात यह विद्यार्थी कि आप लोगों ने जो 11th में ओएफएसएस के माध्यम से online आवेदन किया था, आवेदन किया था कि मैं अब अपने विद्यालय में नहीं पढ़ूंगा, दूसरे विद्यालय में, अच्छे विद्यालय में, अच्छे प्लस टू स्कूल में पढ़ूंगा। कॉलेज का प्रावधान तो पहले समाप्त कर दिया गया, लेकिन अब आप कह रहे हो कि मैं जिस कॉलेज से मैट्रिक किया हूं उस कॉलेज में नहीं पढ़ूंगा, दूसरे कॉलेज में पढ़ूंगा। इवन आपने जो फॉर्म भरा था तो कॉलेज सिलेक्शन लिस्ट में आपने उस कॉलेज का नाम ही नहीं दिया या फिर पहला नाम नहीं दिया, आपने किसी अन्य कॉलेज का दिया है। तो आपको एक बात बता दें कि अन्य कॉलेज में आपका नामांकन नहीं होगा, आपका नामांकन होगा ही नहीं। तो कैसे होगा सर, बताते हैं हम आपको। देखिए, आपका merit list निकलेगा, उस कॉलेज में निकलेगा तो उस कॉलेज में नामांकन नहीं होगा। प्रत्येक विद्यार्थी जहां से मैट्रिक किए हैं, यानी अपने मूल जो कॉलेज स्कूल है उसी से जहां से आपने मैट्रिक पास किया है, आपका नामांकन तो और हाल में वही होगा। अब क्या है, कुछ बच्चे परेशान है कि सर मैंने तो उस कॉलेज का अपने जिस विद्यालय से मैट्रिक किया उसका तो नाम ही नहीं डाला लिस्ट में, कैसे होगा? तो बताता हूं, अगर आपने दूसरा कॉलेज का नाम डाला और उसमें लिस्ट में आपका आ गया तो वहां लिस्ट में नाम आने के बाद भी, जैसे आपने कॉमर्स चुना, साइंस चुना और साइंस में आपका उस कॉलेज में आ गया, और आप जिस कॉलेज से मैट्रिक किए हैं उस स्कूल में, उस कॉलेज में आपका साइंस विषय सब्जेक्ट जो है वो फैकल्टी नहीं है, तब भी उस Admission को आपका ट्रांसफर आपके इस जिसमें मैट्रिक किया उसमें किया जाएगा और उसमें साइंस की फैकल्टी उपलब्ध कराई जाएगी। यदि साइंस के शिक्षक नहीं है तो साइंस के शिक्षक बहाल होंगे, लेकिन Admission आपका यही होगा। आप कुछ भी कर लो, भाग नहीं सकते। जहां से मैट्रिक की परीक्षा पास की हो नामांकन आपका वही होगा। यदि किसी कारणवश कोई विद्यार्थी चाहता है रियलिटी में कि मैं यहाँ पढ़ूंगा यानी दूसरे विद्यालय में ही पढ़ूंगा जहां का बढ़ा है, तब ऐसे में क्या होगा कि आपको अपने स्कूल से एसएलसी स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट लेना होगा और उस स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट को लेने के बाद आपको जिला शिक्षा पदाधिकारी के पास जाना होगा और उसको आवेदन पत्र के माध्यम से आवेदन पत्र दे करके उससे वेरीफाई करवाना होगा, सिग्नेचर करवाना होगा, तब जा करके आप दूसरे स्कूल में, दूसरे विद्यालय कॉलेज में 11th में नामांकन ले सकते हैं। तो ये प्रोसेस बहुत हार्ड हो चुका है। बिहार बोर्ड ने हर दिन नया अपडेट दिया है। ऐसे विद्यार्थी जो बिल्कुल मतलब अपने लिस्ट कॉलेज को भूल ही गए, अपने जिस कॉलेज में पढ़ रहे हैं, जिस विद्यालय में उसका नाम नहीं डाला, तो उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन मुश्किल नहीं है, जो मैंने बता दिया उस रूल को आप लोग फॉलो करना। अब यहाँ पर आता है कि फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट जारी होगा कि नहीं होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको एक बात बता दूं कि मेरिट लिस्ट तो जारी होना ही होना है, फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट जारी होगा और फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट में जितने विद्यार्थी का नाम आता है उस सारे विद्यार्थियों को नामांकन तुरंत करवाना होगा। यदि किसी कारणवश उस डेट में फ़र्स्ट मेरिट लिस्ट निकलता है, उसका डेट दिया जाता है पाँच दिन के लिए, और उस पाँच दिन के अंदर में आप अपना नामांकन नहीं करवा पाते हो तो फिर आपको आपका सीट कैंसिल कर दिया जाएगा, आपका नामांकन नहीं होगा। इसलिए मेरिट लिस्ट जब निकले उस मेरिट लिस्ट में आप अपना नामांकन करवा लोगे। अब छूट जाता है किसी विद्यार्थी का तो लास्ट ऑप्शन क्या होता है बाबू, स्पोर्ट Admission. तब क्या होता है, आप स्पोर्ट Admission के माध्यम से आप अपना नामांकन करवा सकते हैं। पहले स्लाइड अप का सिस्टम था कि दूसरे कॉलेज में आपका नामांकन हो चुका है, स्लाइड अप करके आप अपने कॉलेज में आ जाओ, लेकिन बिहार बोर्ड ने स्लाइड अप का सिस्टम जो है वो पूर्ण रूप से बंद कर दिया है। अब स्लाइड अप नहीं होगा और आपका दूसरे भी विद्यालय में, दूसरे प्लस टू में, दूसरे कॉलेज में आपका नामांकन नहीं होगा। आपका नामांकन जो होगा वो आपके उसी कॉलेज, उसी विद्यालय में होगा जहां से आपने मैट्रिक की परीक्षा पास की है। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे विद्यार्थियों को इसके बारे में जानकारी नहीं था और उसने दूसरे कॉलेज में नामांकन ले लिया। हालांकि मैंने पहले भी वीडियो में बताया था कि आपका Admission उसी में होगा जिसे आपने मैट्रिक पास किया, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने माना नहीं, अब वो दुविधा में पड़ गए हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे अपने सारे दोस्तों तक, ताकि सबको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और एक बार फिर से मैं बता दूं कि 11th का जिस बच्चे का छूट गया था, online की प्रक्रिया online शुरू हो चुका है, जल्द से जल्द वो online करवा लेंगे और अपने उन दोस्तों तक वीडियो को शेयर कर देंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक आने के लिए। और कितने ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने अपने कॉलेज का नाम नहीं डाला था, दूसरे कॉलेज का नाम डाला था, वो कॉमेंट में हमें जरूर बताएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।